दोस्तों, इस सीरीज के पहले पार्ट में हमने कवर किया था कि प्राचीन भारत में chausat kalaye हुआ करती थी एक करिकुलम की तरह, जिसे आज हम आर्ट्स या स्किल सेट्स कहते हैं। हमने वीडियो में प्राचीन काल में उनका महत्व कितना हुआ करता था ये समझा था और हमने चौसठ कलाओं को अलग-अलग ग्रुप्स में डिवाइड किया था, जिसमें पहला पार्ट था performing arts, जिसमें सात कलाएं थे और उनको हमने विस्तार से समझाया था। आपने अगर वो वीडियो नहीं देखी हो तो आप इसे आई बटन में यहाँ देख सकते हो या नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। आज हम इस वीडियो में उन चौसठ कलाओं के अगले दो ग्रुप्स के बारे में चर्चा करेंगे, जो है Visual Arts, जिनमें तीन कलाएं हैं, और make-up and grooming skills, जिनमें सात बहुत ही इंटरेस्टिंग कलाओं का उल्लेख मिलता है। अगर हमारे चैनल का कंटेंट आपको अच्छा लगता है पर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो तुरंत सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आप हमारा कोई भी वीडियो मिस ना करें। तो चलिए शुरू करते हैं। आप सभी का स्वागत है Indian Treasury of Wisdom में, और आज हम सीधे चलेंगे स्क्रिप्चर्स के सेगमेंट में और पता लगाएंगे कि स्क्रिप्चर्स में क्या छुपा हुआ है। तो दोस्तों, कुछ कलाएं होती है जिनको प्रस्तुत जब किया जाता है तो फाइनल रिजल्ट जो निकलता है वो देखने में बहुत ज़्यादा सुंदर होता है आंखों के लिए। ऐसे ही तीन कलाओं का उल्लेख मिलता है हमारे इस लिस्ट में, जिनको हम Visual Arts कह सकते हैं। इनमें पहली कला है आलेख्यम, यानी Painting करने की कला। इस कला में ड्राइंग, Painting, स्केचिंग ये सारे ही अलग-अलग वेरिएशंस आ जाते हैं। आलेख्यम ये कला तो भारत के इतिहास के हर पन्ने पर आपको मिल जाएगी, फिर चाहे वो अजंता एलोरा केव्स के रंगीन पेंटिंग्स हो या प्री हिस्टोरिक स्टोनेज के जमाने के भीमबेटका केव्स के पेंटिंग्स। विष्णु धर्मोत्तर पुराण में चित्रकला पर बेस्ड एक चित्र सूत्र मिलता है, जो बहुत बारीकी से चित्रकला में क्या रंग इस्तेमाल होने चाहिए, चित्र निकालने के लिए क्या-क्या तकनीक होते हैं इत्यादि का वर्णन मिलता है। फॉर एग्जाम्पल, उस ग्रंथ में ये लिखा गया मिलता है कि किसी भी Painting की खूबसूरती डिपेंड करती है उसके delicacy of lines, symmetry, suitable background और कलर बैलेंसिंग के ऊपर। इन सब जानकारी से ये पता चलता है कि प्राचीन काल में हमारे पूर्वज कितने ज्यादा आधुनिक तरीके से कलाओं पर गौर करते थे। और आप सब जानते ही हो कि इस कला को आज भी दुनिया भर में बहुत सहारा जाता है, चाहे वो ट्रेडिशनल आर्ट फॉर्म के रूप में हो या फिर डिजिटल स्केल पर किया हुआ ग्राफिक डिजाइनिंग हो। कपड़ों के डिजाइन से लेके किसी भी प्रोडक्ट के पैकेजिंग से लेके कोई भी चीज में कहीं पे भी आप नजर दोगे आपको हर जगह ग्राफिक डिजाइनिंग दिखेगी, जो एक तरीके से डिजिटल प्लेटफॉर्म पे बनाया हुआ Painting का आर्ट ही है। अब दोस्तों, इसी ग्रुप में अगली कला है विशेषक छेद्यम, मतलब चेहरे और बॉडी पर पेंट करने या डिजाइन्स बनाने की कला।
विष्णु धर्मोत्तर पुराण के चित्र सूत्र में ये बात उल्लेखित है कि आलेख्यम यानी चित्रकला बहुत क्लोजली रिलेटेड है नाट्य कला से, यानी थिएटर और एक्टिंग से। प्राचीन भारत में नाट्य और नृत्य के अनुष्ठानों में अक्सर शरीर पर पेंट करने को बहुत महत्व दिया जाता था, क्योंकि ये विजुअली बहुत अपीलिंग होता है स्टेज पर। आपने अक्सर विभिन्न डांस फॉर्म्स में चेहरे पर पेंट किया हुआ देखा होगा, खासकर कथकली डांस में। कलाओं के क्षेत्र में ये एक बहुत आकर्षक कला है और आज भी हम लोग आम जीवन में भी हमारे शरीर पर वही कर रहे हैं, टैटूज के स्वरूप में। और आज टैटू मेकिंग एक प्रोफेशन बन चुका है। ठीक उसी तरह चेहरे और बॉडी पर डिजाइन्स बनाना प्राचीन भारत में प्रोफेशन हुआ करता था, क्योंकि नृत्य और नाट्य बहुत ज़्यादा कॉमन हुआ करता था उस समय, जिस तरीके से आज वीडियोस और मूवीज कॉमन है। आज कई आर्ट फॉर्म्स विदेश में भी हमको देखने को मिलते हैं जिसमें फेस और बॉडी पर पेंट किया जाता है। अब दोस्तों, Visual Arts की श्रेणी में अगली कला है चित्र योग। इस कला को आप आसान भाषा में रंगों का खेल कह सकते हो, जो प्राचीन काल में यूजुअली स्टेज पर परफॉर्म किया जाता था। इस कला का प्रदर्शन किसी अनुष्ठान में विभिन्न रंगों का इस्तेमाल कर लोगों के सामने एक आकर्षक, रोमांचक, आंखों को अच्छा दिखने वाला एक शो प्रस्तुत किया जाता था। इसमें अलग-अलग रंगों का इस्तेमाल होता था और अक्सर पेंटर्स जो Alekhya Vidya में माहिर हुआ करते थे वो इस तरह की कला को सीखते थे। एग्जाम्पल के तौर पे आप लोगों ने कई बार अमेरिकाज गॉट टैलेंट या इंडियाज गॉट टैलेंट जैसे शोज पर ऐसे आर्टिस्ट को परफॉर्म करते हुए देखा होगा जो रंगों का इस्तेमाल कर अपनी कला प्रस्तुत करते हैं सबके सामने। सोचिए ऐसी कलाकृति जिसको आज दुनिया में बहुत यूनिक मानी जाती है, प्राचीन भारत में हजारों साल पहले हमारे पूर्वज आम एजुकेशन सिस्टम में इसको सीखा करते थे एज अ स्किल सेट। अब दोस्तों हम लोग बढ़ते हैं अगले ग्रुप की ओर, जिसको हमने नाम दिया है make-up and grooming skills. अब ये नाम सुनने में आप लोगों को लग सकता है कि ये तो लड़कियों वाले स्किल्स है, पर ऐसा नहीं है। इस ग्रुप में जो सात कलाएं आते हैं, ये सारे कलाएं स्त्री और पुरुष दोनों के लिए सेम इंपॉर्टेंस रखते थे प्राचीन भारत में, क्योंकि सेल्फ ग्रूमिंग हर इंसान के लिए जरूरी होता है, भले वो लड़का हो या लड़की। और इन कलाओं का रेलेवेंस आज के ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में भी कितना ज्यादा है, ये जान के आप सरप्राइज हो जाओगे। तो दोस्तों इस ग्रुप में पहली कला है नेपथ्य प्रयोग, मतलब कपड़े पहनना और तैयार होने की कला। समाज में रहते हुए किसी भी व्यक्ति को ये बेसिक कला तो अच्छे से आनी ही चाहिए। अच्छा दिखना, फैशनेबल रहना, अच्छे कपड़े पहनना, कौन से ओकेशन में कैसे कपड़े पहनने चाहिए, ये सब समाज में रहने के लिए जानना आवश्यक होता है। आज मॉडर्न वर्ल्ड में इस कला के लिए एक पूरी फैशन इंडस्ट्री है, जहां डिजाइनर्स और ड्रेसिंग आर्टिस्ट होते हैं जो अपैरल ब्रांड्स के लिए डिजाइनिंग करते हैं।
प्राचीन काल में भी ये कला सिर्फ सेल्फ ग्रूमिंग से संबंधित ना होते हुए एक प्रोफेशन भी हुआ करता था, जहां राजा महाराजा, उनकी रानियां और बाकी सगे संबंधियों के ड्रेसिंग से लेकर एक युद्ध में लड़े जाने वाले सिपाहियों और सेनापतियों के वस्त्र तक डिजाइन किया जाता था डिजाइनर्स द्वारा। प्राचीन भारत के विभिन्न ड्रेसिंग स्टाइल्स और पैटर्न्स इस बात का प्रमाण है। सिर्फ कपड़ों के डिजाइन्स और पैटर्न्स ही नहीं, बल्कि विभिन्न प्रकार के कपड़े और टेक्सटाइल्स में भारतीय पूरी दुनिया में प्रचलित थे और बाहर एक्सपोर्ट भी करते थे। इस ग्रुप में अगली कला है भूषण योजनम, अर्थात आभूषण यानी ज्वेलरी पहनने या पहनाने की कला। ये कला भी नेपथ्य योग के समान ही आवश्यक होता था प्राचीन काल में, जहां पुरुष और स्त्री दोनों ही विभिन्न प्रकार के आभूषण और गहने पहनते थे। कपड़े पहनना जितना आवश्यक होता है उतना ही आवश्यक होता है ज्वेलरी पहनना, खासकर अनुष्ठानों में जहां अच्छे दिखने की जरूरत होती है। ये कला सजने संवरने का एक अत्यावश्यक हिस्सा है और प्राचीन काल में इसीलिए ज़्यादा प्रचलित था क्योंकि ज़्यादातर लोग प्राचीन समय में धनी हुआ करते थे और भारत एक इकोनॉमिकली एडवांस्ड देश हुआ करता था प्राचीन काल में। हजारों साल पहले के इंडस वैली सिविलाइजेशन के एक्सकवेशंस हो या भारत के प्राचीन काल के कार्विंग्स हो, भारत के कोने-कोने में विभिन्न प्रकार के ज्वेलरी का उपयोग दिखाई पड़ता है। प्राचीन काल में लगभग दो से ढाई हजार सालों तक भारत इकलौता सप्लायर था पूरे दुनिया के लिए अलग-अलग विभिन्न प्रकार के ज्वेलरीज, अलग-अलग precious metals, precious stones including diamond. और ये कहना गलत नहीं होगा कि दुनिया को ज्वेलरी बनाना, ज्वेलरी होता क्या है, प्रेशियस मेटल्स होते क्या है, ये एक्चुअली भारत ने ही सिखाया प्राचीन काल में। इस, इसकी अगली कला भी इसी कला का हिस्सा है जिसका नाम है कर्णपत्र भंग, मतलब कानों के इयररिंग्स या ज्वेलरी पहनाने या पहनने की कला। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये स्किल को अलग से क्यों मेंशन किया है, क्योंकि इयररिंग्स पहनना तो नॉर्मल बात है, जैसे नॉर्मल कोई भी ज्वेलरी पहनते हैं। दोस्तों, इस कला को सेपरेटली शायद इसीलिए मेंशन किया गया होगा क्योंकि ये प्रोफेशनल ड्रेसर्स जो ज्वेलरी पहनाने की सर्विसेज देते होंगे प्राचीन काल में, उनके लिए कान के आभूषण दूसरों को पहनाना थोड़ा चैलेंजिंग होता होगा अन्य ज्वेलरीज के तुलना में, क्योंकि कान के ईयर लोब्स डेलिकेट होते हैं। और एक बात ये भी है कि स्त्री और पुरुष दोनों के ज्वेलरीज में कान के इयररिंग ये एक कॉमन आइटम होता था, इसीलिए प्रोफेशनल ड्रेसर्स स्पेशली कान के ज्वेलरीज को पहनाने के स्किल पर अलग से फोकस करते होंगे। ये स्किल अच्छे से जानना नाट्य और नृत्य कला के मामले में भी महत्वपूर्ण था, क्योंकि स्टेज पर परफॉर्मेंस के वक्त जब भी कोई सेट चेंज होता होगा, जल्दबाजी में गेटअप चेंज करते वक्त कान के ज्वेलरी ठीक तरीके से निकाला जाए बिना कान को हर्ट हुए या बिना ज्वेलरी डैमेज किए, इस बात का ध्यान रखना जरूरी होता होगा ज्वेलरी पहनाने वाले प्रोफेशनल के लिए या खुद उस एक्टर के लिए अगर वो खुद उसकी ज्वेलरी चेंज करने वाला हो तो।
दोस्तों, अगली कला नेपथ्य योग कला मतलब कपड़े पहनने के स्किल सेट का ही एक सब फॉर्म है, जिसे कहा गया है शेखर पीड़ योजनम, यानी बालों पर पगड़ी बांधने की कला। बालों पर पगड़ी बांधना भले ही आज सिर्फ रेयर ओकेशंस पर किया जाता हो, पर प्राचीन भारत में ये भारतीय पहनावे का एक अहम हिस्सा होता था। लगभग सभी प्रांतों में इसे इस्तेमाल किया जाता था। स्त्री, पुरुष और बच्चे सभी व्यक्ति अलग-अलग प्रकार के पगड़ियाँ या हेड गियर्स पहनते थे, अलग-अलग रंग रूप के और आकार के भी। 300 बीसी के काल के मौर्य साम्राज्य के बारे में एंशिएंट ग्रीक्स ने अपनी बुक इंडिका में इस बात का उल्लेख किया था। ये बहुत रिसेंट सेंचुरीज में हम भारतीयों ने इस पहनावे को छोड़ दिया है और आज सिर्फ धार्मिक ओकेशंस या फेस्टिव ओकेशंस पर ही हम लोग पगड़ी पहनते हैं, पर आज भी कई गांवों में लोग इस पहनावे को फॉलो करते हैं। इन प्राचीन भारत के कार्विंग्स को देखिए, इन विभिन्न प्रकार के पगड़ियों के डिजाइन्स को देखिए, कितने सुंदर और स्किलफुली इनको बनाया जाता था उस समय। और एक बात ये भी थी कि पगड़ी पहनना सिर्फ एक पहनावा ना होकर ये एक बहुत गर्व की बात होती थी और एक व्यक्ति का मान और सम्मान उसकी पगड़ी से जुड़ी हुई होती थी। लोग एक दूसरे से दोस्ती गहरी करने के लिए अपनी पगड़ियाँ एक्सचेंज भी करते थे और अनुष्ठानों में किसी को सम्मान देने के लिए पगड़ी भेंट भी दी जाती थी एक दूसरे को। अब चलते हैं अगली कला की ओर, जो है उत्सादने संवाहने केशमर्दाने च कौशल्यम, यानी बालों का मेंटेनेंस करना और शरीर का मसाज करना। इसमें इंक्लूड होता था बालों को विभिन्न प्रकार के सुगंधित तेल लगाना, उनको धोना, सर का मसाज करना, बालों को कंघी करना और उनको स्टाइल करना और उनका ख्याल रखना, इवन उनको कलर करना भी। ग्रीक बुक इंडिका में सर और दाढ़ी के बालों को कलर करने की भी बात लिखी गई है मौर्य साम्राज्य के वक्त की। एंड नो डाउट आप सभी को तो पता होगा ही कि शैम्पू इस प्रोडक्ट का आविष्कार प्राचीन भारत में ही हुआ था, जो आज पूरी दुनिया यूज कर रही है बालों के मेंटेनेंस के लिए। और इस कला में सुगंधित तेल और आयुर्वेदिक ऑइंटमेंट से पूरे शरीर को भी मसाज किया जाता था और बॉडी को क्लीन रखा जाता था। आज मॉडर्न टाइम्स में आपको पता है कि कितना खर्चा किया जाता है मसाज पार्लर्स में जाकर स्पा ट्रीटमेंट लेने के लिए, जिसमें ठीक इसी तरीके के प्रोसीजर्स किए जाते हैं बालों और शरीर के लिए। अब अगली कला है गंधयुक्ति, जो कि हमारे प्रीवियस कला से ही जुड़ी हुई कला है, जिसमें विभिन्न सुगंधित नेचुरल जड़ी बूटियों के ऑइंटमेंट्स और ऑयल्स के इस्तेमाल से किसी व्यक्ति को रिलैक्सेशन दिया जाता था और खास ध्यान रखा जाता था कि सामने वाले व्यक्ति में जो भी बीमारियां हैं उनको इन ऑयल्स के सुगंधित वातावरण से ठीक किया जा सके। इस कला को आज मॉडर्न जमाने में हम एरोमेटिक हीलिंग कहते हैं या aromatherapy कहते हैं, जो मॉडर्न वेस्टर्न दुनिया में आज काफ़ी पॉपुलर कंसेप्ट बना जा रहा है।
अब दोस्तों, अगली और आखिरी कला है इस ग्रुप की दशन वसनांग राग, मतलब दांत साफ करना, कपड़े उतारना और शरीर पर किए हुए मेकअप और Painting को निकालने की कला। ये वाली स्किल तो सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। आप सब जानते ही हो कि जिस प्रकार से कपड़े पहनना, मेकअप करना, बॉडी पर कलर लगाना और ज्वेलरी पहनना, सजना संवरना, ये कलाएं आना जरूरी है। उसी प्रकार उनको सही तरीके से शरीर पर से निकालना भी अपने आप में ही एक कला है। ये आम जीवन में शायद इतनी बड़ी कला ना होती होगी दैनिक जीवन में, पर प्राचीन काल में नाट्य और नृत्य शास्त्र और उस कला के क्षेत्र में जहाँ स्टेज पर बड़े-बड़े परफॉर्मेंसेस होते होंगे, उनके लिए अलग-अलग प्रोफेशनल्स हुआ करते थे ये सब करने के लिए। ठीक जैसे आज के जमाने में हमें फिल्म इंडस्ट्री में देखने को मिलता है, जिन्हें हम मेकअप आर्टिस्ट या ड्रेसिंग आर्टिस्ट कहते हैं। आज आप सभी जानते हो कि उनको इस फील्ड में कितनी मेहनत करनी पड़ती है एक मूवी को प्रेजेंटेबल और परफेक्ट बनाने के लिए। इसी तरीके से आप इमेजिन कर सकते हो कि नाट्य शास्त्र में जहां बॉडी पर पेंट तक किया जाता है, उनके बॉडी पर से वापस उस पेंट को उतारना अपने आप में ही एक बड़ी कला होती होगी। तो दोस्तों, ये थे चौसठ कलाओं में से दो ग्रुप्स के बारे में एक विस्तृत जानकारी, जिनमें हमने आज तीन Visual Arts देखे और सात अलग-अलग प्रकार के मेकअप एंड grooming SKILLS देखे, जो कि बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग थे। अगली वीडियो में हम अगले ग्रुप पर चर्चा करेंगे जिसको हमने नाम दिया है आर्किटेक्चर एंड इंजीनियरिंग स्किल्स। इस ग्रुप में बहुत ही इंटरेस्टिंग नौ अलग-अलग प्रकार के कंस्ट्रक्शन और इंजीनियरिंग से रिलेटेड स्किल्स आपको हम प्रेजेंट करेंगे। वीडियो अपलोड होने पर उसका लिंक आपको यहाँ आई बटन में मिल जाएगा या तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। So that's all for today friends. दोस्तों, अगर आप इस चैनल के कंटेंट को पसंद करते हो और वीडियो टॉपिक्स के रिसर्च में मदद करना चाहते हो तो इस चैनल को फाइनेंशियली सपोर्ट करने के बारे में ज़रूर सोचें। वन टाइम कंट्रीब्यूट करने के लिए आप हमें गूगल पे कर सकते हो इस नंबर पे, और ये हमारा यूपीआई आईडी है I T W at the rate I D B I, जहां आप किसी भी मनी ट्रांसफरिंग ऐप से ट्रांसफ़र कर सकते हो। आप हमें हमारे बाकी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स जैसे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। जल्दी से कमेंट सेक्शन में जाकर हमें बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो को लाइक कर दे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहे। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग एंड जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में।